आज के बनने वाला पोबन सेप सैप मैं अंघारा काबाब बनाने वाले हूँ चिकेण Glenra काबप जी अंकठ दोड़ा हनुत जी ईए गाज पुखड़ा हो रहा हुआ है इसके बाद हम अपना ग्रीन चिल्ली जी चॉप ग्रीन चिल्ली इसके बाद अपना लॉसून के तोड़ा ज्यादा रहना पड़ते अंगरा में थोड़ा हल्का जादा है है जीजर गल्लिक पेस्ट देखो कैसे आप बन रहे अपना चिकेन आंगरा कवाब टोड़ा से अपना चीज होगया खलका चीज जाद में जादा हलुद हुद है जीज डाल दिया अभी गिरिंचिली पेस्ट अब चलर के लेप रेट मिर्ची पेस्ट अपने तर ने बेट पेस्ट अपने तर अपने तर कलर रूइस नहीं होता है अब इसमें मेकनेट करने के लिए कितना टाइम लगेगा दो से तीन-चार मिनिट मैकनेट करने के लिए अपना मे Reports मेकनेट वाएग नमक नमक अबना बीलग नमक अबना इसे सोब पाउडर बोड़ी सोब पाउडर डाला है अबना धनिया पाउडर हो गया यह कुछा है इसको अभी मेगनेट किया जा रहा है मसला डालने का बाद कि मैगनेट कर रहा है इसको मैगनेट कानि के लिए कितना टाइम लगेगा 2-3 मिल लगेगा मैगनेट कानि के लिए कि अब इसमें क्या से लिवाज है चीके नंगरा कबाब लगा हुगी से अपना चिकेड नंगरा कबाब का त्यार ही हो रहा है कैसा बनता है देखो चिकेन नंगरा कबाब इसको पकनी के लिए कितना टाइम लगेगा पांस साथ में पकनी के लिए टाइम लगेगा इसको अब इसको मसाला आने का बाद बाटी में डालने वाला गया जी देखों इसको जाए से मसाल लगाने पड़ते हुपा है इसका इसका ड्राइट बट्टी पे जाएं अपना पुरा सेरिया में लगा चुका है यह अभी तॉंदुरी भाटी में जाने वाला अपना भाटी में जा रहा है चिके न आंगारा कबाब इसका आग भी बहुत तेजे पाटी क जितना नॉर्मल में पखेगा उतना अच्छा बखता है जी जी अपनी अपना अंगरा कवाब है अभी अभी अगरा कवाब इसको का भी बटर लगने वाला इसमें इसको बाटी में बापोष डाला जा रहा है बटर लगने का बाद अब अभी अपना चिकन अंगरा कवाब तैर हो गया का पूंसे अपना कवाब फूल तैर हो गया है यह अपना कवाब तैर हो गया सब्सक्राइब करना पड़ता है कि अभी अपना अंगरा कवाब इसमें डालने वाला है इसको भी निखलने जा रहा है यह अपना कवाब पूरा तैर हो गया चिकन अंगरा कवाब इसमें अभी क्या डाला जाएगा उपर से और कुछ डालने वाला का यह अपना चिकन अंगरा कवाब तैर हो गया यह अपना अंगरा कवाब फूल तैर हो गया चिकन अंगरा कवाब अंग यह दो डखर को रता है अंगर कवाब पूलन तैर हो आप इसरन अंगरा करीं आप मरें कि शादिंग है वो आप पूलन वूलना करीं